Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आज के दिन क्या खास होने वाला है जो आपके पर्सन के दिमाग में चलेगा या फिर वो आने वाले कुछ समय में आपके लिए क्या नेक्स्ट मूव लेने वाले हैं। शुरू करते हैं आज की रीडिंग। लेकिन एंजल्स का नाम कितना ब्यूटीफुल सेटअप है, वो भी ब्यूटीफुल कलर्स के साथ। Love is in the air, यानी कि सब कुछ पिंक पिंक और रेड रेड है। शुरुआत करते हैं आज की रीडिंग कार्ड्स को शफल करके और आपके पर्सन की कुछ इंटरनल या फिर करंट हिडन फीलिंग्स को जान के। सबसे पहला है, यहाँ पे कार्ड आ गया है द हाई प्रीस्टेस। बहुत प्यार करते हैं आपके पर्सन आपको, आपको बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल गॉर्जियस मानते हैं और ऐसा लगता है कि आपके पर्सन को हमेशा हर किसी में आप ही दिखते हैं। द चैरियट का कार्ड आ गया है यहाँ पे द हैंगमैन। बहुत कंफ्यूज लग रहे हैं आपके पर्सन, ऐसा लग रहा है उनके दिमाग में बहुत सारी आवाज़ें हैं जो उनको कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं और आपके पर्सन को समझ नहीं आ रहा है कि मुझे कौन सी आवाज़ को सुनना है, जस्टिस, एम्परर और द चैरियट का कार्ड। देख लीजिए ध्यान से। ऐसा लगता है कि आपके पर्सन को बहुत सारी चीज़ों को मतलब ना चीज़ों में सेक्रीफाइस करने की ज़रूरत पड़ रही है। अपनी लाइफ में वो बहुत सारी एडजस्टमेंट कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ों की कुर्बानी दे रहे हैं। अब ऐसा क्यों हो रहा है? अब ऐसा इसलिए हो रहा है कि आपके पर्सन की लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उनके कंट्रोल में नहीं हैं और वो उन चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। आज के दिन मुझे ऐसा लगता है ये ख़ास इसलिए है क्योंकि आज के दिन आपके पर्सन हो सकता है फ़ैसला ले लें कि उनको क्या करना है। अब किस बारे में बात हो रही है? एम्परर का कार्ड यहाँ पे आ गया है, जिसका मतलब ये है कि आपके पर्सन अपनी फीलिंग्स को लेके बहुत ज़्यादा ही ना मतलब अब वो हो गए हैं, सतर्क हो गए हैं। आपके पर्सन सोच रहे हैं और अच्छी तरीके से जानते हैं कि मुझे अपनी फीलिंग्स का इजहार किसके सामने करना है, कब करना है और कहाँ करना है। अपनी फीलिंग्स को अब टेम्परेरी लोगों के पीछे वेस्ट नहीं करना जो इनका भला नहीं करते, जो इनका अच्छा नहीं चाहते हैं। द हैंगमैन का यहाँ पे कार्ड आ गया है, जिसका मतलब ये है कि आपके पर्सन अभी अभी भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है। आपके पर्सन को अभी भी बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि क्या वो सही राह पे हैं, क्या उनका ऐसा सोचना, क्या उनका ऐसा कदम लेना सही रहेगा, क्या आपके मन में उनको लेके कोई जजमेंट चल रही है। तो यही सारी कुछ चीज़ें जो है ना आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। तो हैंगमैन का कार्ड आया है और यहाँ पे हाई प्रीस्टेस का कार्ड आया है। वैसे तो आप इतने परफेक्ट है कि कोई भी इंसान आपको पाने के लिए किसी भी हद तक चला जाएगा और आपके पर्सन ये सोच रहे हैं इस वक्त कि अगर ये पर्सन मेरे पास ना हुए, अगर ये पर्सन मेरे हाथ से चले गए तो ये सोचो कि लाखों की लॉटरी चली गई। जी हाँ, कुछ इस तरीके से आपको लाखों की लॉटरी बोल रहे हैं। इसका मतलब ये है आप देखने में परफेक्ट, आप देखने में इतने प्यारे, आपका नेचर इतना बढ़िया, आप दिल से इतना साफ, कोई आपको लालच नहीं, किसी प्रकार का कोई ग्रीड नहीं कि मुझे पैसा चाहिए या फिर मटीरियलिस्टिक थिंग के पीछे नहीं भागती। जिसको भी आपका प्यार मिलेगा वो तो बिल्कुल बहुत ही लकी हो जाएगा। The chariot का कार्ड ये है, वो ये सोच रहे हैं अपनी लाइफ को कंट्रोल करने की कोशिश करें। बेसिकली उनकी लाइफ में जो नेगेटिविटी भरी हुई है ना, उनकी लाइफ में आपको लेके जितने भी नेगेटिव थॉट्स भरे हुए हैं या फिर जो ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है या जो इनके एंगर इश्यूज़ है, मुझे ऐसा लगता है क्यों आपके पर्सन झूठ बहुत बोला है आपसे, झूठ बोला है उसको छुपाने के लिए फिर और झूठ बोले हैं। तो इसलिए यहाँ पे जस्टिस का कार्ड आ गया है। इसका मतलब ये है कि जो भी आप डिज़र्व करते हैं ना, जो भी सच्चाई, जो भी एक्सप्लेनेशन, जो भी उन्होंने आपके साथ बुरा किया है ना, उसका फल ये ऑलरेडी भुगत रहे हैं, क्योंकि इनकी लाइफ में भी बहुत कुछ बुरा बुरा और गलत गलत हो रहा है। ठीक है, ऐसा लग रहा है लोग आ रहे हैं इनका नुकसान करने, लोग आ रहे हैं इनको यूज़ करके चले जाते हैं, लोग आते हैं इमोशनली इनसे कनेक्ट होते हैं, फिर जैसे ये कनेक्ट होते हैं तो उनको छोड़ के भाग जाते हैं। कुछ ऐसी ही समस्याओं का ये जो है ना ये फेस कर रहे हैं इस समय। ओके, ऐसा लग रहा है इनके मन की आवाज़ इनको कह रही है कि जा जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी। <laughs> ओके, जोक सपाट, इनकी मन की आवाज़ इनको कह रही है कि जा और बात कर ले, क्योंकि यही मैच्योरिटी होगी, अगर अभी नहीं तो कभी नहीं। जी हाँ, ओके, लेजीनेस, आलसपन के कारण ये आपके पास नहीं आ पा रहे हैं, चीज़ों को टाल रहे हैं, चीज़ों को पोस्टपोन कर रहे हैं। लेकिन आज के दिन इस पर्सन को बहुत ज़्यादा इस, आ, इनके मन में सवाल आने वाला है, क्या मैं उनके लायक हूँ, क्या वो आपके लायक है? The rebel, और जो इनका जो ज़िद्दीपना है ना, वही आपको हमेशा उनके करीब लाएगी। अब इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन मानने को तैयार नहीं है कि आप उनकी लाइफ में नहीं हैं। आपके पर्सन को ऐसा लगने लगा है कि उस पर सिर्फ मेरा ही हक है, वो होंगे तो सिर्फ मेरे ही होंगे, क्योंकि मेरे अलावा ना उनको कोई ले सकता है, ना ही मेरी कोई जगह ले सकता है उनकी लाइफ में। आपके पर्सन अभी पता नहीं क्यों मुझे बहुत ज़्यादा गुस्से में नज़र आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन को ना एक तरीके से ज़िद या फिर ये मान लीजिए भूत सा सवार हो गया है, किसी तरीके से मुझे अपने पर्सन को अपना बना ही लेना है। जब वो अपना कंपैरिजन कर रहे हैं आपके किसी दोस्त से या फिर आपकी लाइफ से, तो वो पा रहे हैं कि आप हमेशा उनसे ऊपर, आप हमेशा उनसे सुपीरियर है, आप इतने फर्स्ट क्लास है, आप इतने मतलब हाई प्रीस्टेस की एनर्जी, आपका ऑरा ऐसा, आप इतने चार्मिंग हैं, आप इतने इतने प्यारे हैं, आप इतने क्यूट हैं।
आप मतलब आपके अंदर से एक वाइब्रेशंस इतनी हायर वाइब्रेशंस आती है कि वो उसको पाने के लिए आपके पर्सन कुछ भी करने के लिए तैयार है और इनको तभी अच्छा महसूस होता है जब ये आपके पास जाते हैं। राइपनेस, इसका मतलब ये है कि हो सकता है इस बार वो आपका दिल जीत लें, दोबारा से जीत लें। उस चीज़ के लिए ये प्रेयर भी बहुत ज़्यादा करते हुए नज़र आ रहे हैं। और अब प्रिय प्रेयर करते हुए वो क्या बोल रहे हैं, प्रेयर करते हुए वो ये बोल रहे हैं कि दोबारा से वो सब कुछ आपके बीच में अच्छा कर दें। उसके लिए देखो रिलीज़, रिलीज़ देख लीजिए। रिलीज़ कार्ड के आने का मतलब यही है कि आपके पर्सन पुरानी मेमोरीज़ को रिलीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। आइसोलेशन, इसलिए ये दूसरों से कटे कटे रहते हैं, दूसरों के साथ इनको बात करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। और at the end of the day मैं देख रही हूँ आपके पर्सन सबसे रिश्ता नाता जो है तोड़ के बैठ गए हैं। स्पेशली मैं देख रही हूँ थर्ड पार्टी से। थर्ड पार्टी से ये कुछ उस तरीके से उखड़े हुए हैं, इतना ज़्यादा नाराज़ हैं कि थर्ड पार्टी इनको फूटी आंख नहीं सुहा रही है। जब जब ये थर्ड पार्टी के कांटेक्ट में आते हैं या फिर उनसे क्लोज़ होते हैं तो उनको वही सारी चीज़ें याद आने लगती है जिसकी वजह से आपके पर्सन और ज़्यादा अनकंफर्टेबल मुझे होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो आज के दिन आपके पर्सन आपको लेके बहुत ज़्यादा चिंतित है, उनके अंदर बहुत ज़्यादा व्याकुलता बढ़ी जा रही है, बेचैनी बढ़ी जा रही है, रातों को सोना मुश्किल हो गया है। उनको ऐसा लगता है कि जब भी वो सोते हैं आंख बंद करने से पहले वो आपको अपने पास पाएँ, आंख खोलने के बाद वो आपको खुद के पास चाहते हैं। Put on your dancing shoes और walk along with the beach, we encourage you to move. आपके लिए कार्ड आया है कि आपको एक जगह स्टक नहीं रहना है। हो सकता है आपको एनर्जीज डिस्टर्ब कर रही हो क्योंकि आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, पुरानी एनर्जीज़ के बारे में सोच रहे हैं। नंबर है thirty three twelve. We understand that sometimes you may feel alone but we are always here. अगर आपको ऐसा लगता है कि इस राह में आप अकेले हैं तो विश्वास रखिए जो आपके एंसेस्टर्स हैं, आपके जो डिवाइन एंजल्स हैं वो हमेशा आपके साथ हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक न्यू रीडिंग आ गई है, जल्दी से जाके देख लीजिए, किसी भी कीमत पे मिस मत कीजिएगा। We will assist you in helping the important people in your life. Use love. किसी भी सिचुएशन को जीतने के लिए एक पावरफुल टूल है, वो है प्यार। प्यार से आप किसी भी सिचुएशन के ऊपर जो है विजय प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे है number forty two. We are helping to bring a little luck in your way, you deserve it. अगर आपको ऐसा लगता है किसी चीज़ में आप पास्ट में अनलकी रहे हैं तो प्लीज़ आपसे एक सजेशन है कि एक बार और ट्राई कीजिए। You never know क्या मिराकल्स हो जाए और एंजल्स आपके लिए क्या प्लान करके बैठे हो। Someone needs your support, can you help them. अगर आपको कोई आ, मतलब हेल्प मांगता है तो अगर आप कर सकते हैं, अगर आपके बस में है तो उसकी हेल्प ज़रूर कीजिए, क्योंकि एंजल्स आपके हर एक्शंस देखते हैं, वो देखने की कोशिश करते हैं डिफरेंट डिफरेंट रूप में आके कि आपकी लाइफ में अगर कोई नीडी आ जाता है तो आप उनकी कैसे मदद करते हैं। अगर आप उनकी मदद करते हैं तो एंजल्स की नज़र में आप क्वालिफाई हो जाते हैं और एंजल्स भी कहीं ना कहीं खुश होकर आपका काम जो है जल्दी कर देते हैं, जो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे। अब मैं आपको बताती हूँ आपके पर्सन की लाइफ में अभी क्या चल रहा है। उनकी एनर्जीज़ को थोड़ा सा चेक कर लेते हैं।
कम्युनिकेट क्लियरली, जब भी आपके पास आएंगे आपके पर्सन तो देखिएगा किस तरीके से बात करने के लिए वो व्याकुल हुए पड़े होंगे और प्लस आपसे बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐसी बोलेंगे जो शायद आपने कभी उम्मीद नहीं की थी आपके पर्सन आपको ये सारी चीज़ें क्लियरली बोलेंगे। लेकिन इस बार देखिएगा उनके विजन में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है, इनके एम है, इनके जो गोल्स है वो बहुत ज़्यादा क्लियर है। नो, आपको नहीं जाना है अपनी तरफ से बिल्कुल भी, कार्ड आ गया है नो। परफेक्ट टाइमिंग, आप दोनों की बात का जो है वो बिल्कुल ही परफेक्ट टाइम है। देख लीजिए किस तरीके से आप दोनों की कम्युनिकेशन है, क्लियरली आएगी, कम्युनिकेशन बिल्कुल क्लियर होने वाली है, बिल्कुल डायरेक्टली कट टू कट होगी और ये आप दोनों के लिए बिल्कुल ही परफेक्ट टाइम है आप दोनों की मैच का या फिर आप दोनों की रियूनियन का। तो आपने देख ही लिया होगा किस तरीके से आपके लिए ये टाइम आ गया है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपके फेवर में ही होगा। बस आपको अपनी तरफ से जाके गेम जो है ख़राब नहीं करना है। पीसफुल रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन का मतलब समझ लीजिए दोनों के जो झगड़े हैं, दोनों के बीच में जो मनमुटाव है वो बहुत ज़्यादा शांति से शांत होने वाले हैं। लुक फॉर अ साइन, देख लीजिए किस तरीके से अब इशारा मिलेगा आपको एंजल्स की तरफ से। कोई भी इशारा हो सकता है, कोई सिंबॉलिज्म हो सकता है, कोई कॉल हो सकती है, कोई नंबर्स होते हैं, उसके थ्रू आपको बहुत कुछ बताने की कोशिश की जाए। एंजल नंबर, सिंबल्स हो सकते, सिजिल्स हो गया, कुछ भी हो सकता है, मैनिफेस्टेशन, शूटिंग स्टार हो सकता है। अभी देख लीजिए घड़ी में कितना टाइम हो रहा है और जल्दी से टाइप कर दीजिए कि आपको कौन-कौन से नंबर स्पेशली दिखाई देते हैं, कौन-कौन से सिंबल। आशा करती हूँ रीडिंग आपको पसंद आई होगी, रेजोनेट की होगी। मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू ऑल। और देख लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक न्यू रीडिंग आ चुकी है। God bless you and and love you all.